Hello everyone, this is Prachi Gupta and I welcome you all. Selenium with Java series में आज हम Headless BrowserTesting डिस्कस करेंगे। ChromeBrowser, FirefoxBrowser, HTMLUnitDriver, इन सारे ब्राउजर्स में हम Headless BrowserTesting कैसे करते हैं इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखेंगे। इस सीरीज के पहले के वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो उन्हें जरूर देखें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को subscribe करें और video को एंड तक देखें। आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले हम ये समझते हैं what is headless browser. Headless browser क्या होता है? Headless browser का मतलब होता है web browser without user interface. वो वेब ब्राउजर जिसका यूजर इंटरफेस नहीं, जिसका ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं है। Headless browsers are those which actually access web page but the GUI, GUI मतलब ग्राफिकल यूजर इंटरफेस या screen is hidden from user. जो हेडलेस ब्राउजर्स होते हैं वो वेब पेज को एक्सेस तो करते हैं पर यूजर से उसका ग्राफिकल यूजर इंटरफेस कह लीजिए या फिर उसका स्क्रीन कह लीजिए वो यूजर से हिडन होता है। हेडलेस ब्राउजर ठीक बाकी दूसरे ब्राउजर्स की तरह होते हैं, सिर्फ डिफरेंस इतना होता है कि उसका स्क्रीन हमें दिखता नहीं है। जब ब्राउजर एग्जीक्यूट होता है तो हमें उसका स्क्रीन नहीं दिखता, ब्राउजर का हमें स्क्रीन नहीं दिखता है। हेडलेस ब्राउजर्स में जीयूआई नहीं होता, जो भी प्रोग्राम होता है वो उसका बैक एंड पे रन करता है लेकिन हमें कुछ दिखता नहीं है स्क्रीन पे क्योंकि उसका स्क्रीन है ही नहीं, वो हेडलेस है, इसीलिए उसको हम हेडलेस बोलते हैं, without graphical user net, without screen. Headless browser का स्क्रीन नहीं होता, जीयूआई नहीं होता। ठीक नॉर्मल ब्राउजर्स की तरह हेडलेस ब्राउजर भी वो सारे फंक्शंस परफॉर्म करते हैं, जैसे किसी भी लिंक पे क्लिक करना है या वेब पेजेस को नेविगेट करना है, डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड करना है या अपलोड करना है, जो भी हम इंस्ट्रक्शंस देते हैं अपने ऑटोमेशन स्क्रिप्ट में या प्रोग्राम में, ठीक वो सारे आ, सारे इंस्ट्रक्शंस को वो फॉलो करते हैं रियल ब्राउजर्स की तरह। बस सिर्फ इतना डिफरेंस होता है हेडलेस ब्राउजर और रियल ब्राउजर में कि रियल ब्राउजर में हमारे पास ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है और हेडलेस ब्राउजर में हमारे पास ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं होता है। तो I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा कि हेडलेस ब्राउजर और रियल ब्राउजर में क्या डिफरेंस होता है, हेडलेस ब्राउजर हम किसे कहते हैं। अब नेक्स्ट हम ये समझते हैं कि हेडलेस ब्राउजर के क्या एडवांटेजेस हैं। तो ये है कुछ एडवांटेजेस हेडलेस ब्राउजर के। सबसे पहला एडवांटेज तो ये है कि हमारे पास अगर ऐसी कोई मशीन है जिसमें हमारे पास ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं है, when the machine has no graphical user interface, तो उस सिचुएशन में हम टेस्टिंग कैसे करेंगे, कौन से ब्राउजर में टेस्टिंग करेंगे? तो ऐसे सिचुएशन में हम हेडलेस ब्राउजर यूज कर सकते हैं क्योंकि हेडलेस ब्राउजर में तो स्क्रीन होती नहीं है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता नहीं है। तो ऐसे केसेस में हम जिन मशीन्स में ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं है उन मशीन्स में हम हेडलेस ब्राउजर यूज कर सकते हैं टेस्टिंग के लिए। अब दूसरा इसका एडवांटेज ये है कि there can be, these can be used when there is no need to view anything and our purpose is just to ensure that all test are getting executed successfully line by line. अब ऐसा कोई केस है जिसमें हमारे पास देखने के लिए कुछ नहीं है, जीयूआई पे हमें कुछ खास देखना नहीं है, ऐसा कुछ जरूरी हमें नहीं देखना है, हमें सिर्फ इतना इंश्योर करना है कि जो भी हमारा ऑटोमेशन टेस्ट केस है वो लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट हो रहा है या नहीं हो रहा। हमें सिर्फ इतना इंश्योर करना है कि हमारा जो टेस्ट केस है वो लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट हो जाए और हमारे पास यूआई पे देखने के लिए कुछ भी नहीं है। तो उस केस में हम हेडलेस ब्राउजर यूज कर सकते हैं, क्योंकि हेडलेस ब्राउजर में ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं होता, उसमें कोई स्क्रीन नहीं होती है, इसलिए यूजर को स्क्रीन पे कुछ दिखता नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में जब हमें यूजर इंटरफेस पे देखने के लिए कुछ नहीं है तो हम हेडलेस ब्राउजर यूज कर सकते हैं टेस्टिंग के लिए। तीसरा एडवांटेज ये है कि अगर हमें कभी पैरेलल पैरेलली हमें टेस्ट केसेस को एग्जीक्यूट करना है, जब हमें जब कभी भी हमें टेस्ट केसेस का पैरेलल एग्जीक्यूशन करना है तो जो रियल ब्राउजर्स होते हैं जिनमें हमारे पास यूजर इंटरफेस होता है वो काफी ज्यादा मेमोरी और काफी ज्यादा रिसोर्सेज कंज्यूम करते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में हम हेडलेस ब्राउजर यूज कर सकते हैं, क्योंकि हेडलेस ब्राउजर काफी कम मेमोरी कंज्यूम करते हैं और काफी कम रिसोर्सेज ऑक्यूपाई करते हैं। तो when there is a need for executing parallel test, UI browser consumes a lot of memory or resources. Hence, here headless browser is preferred to use. तो ऐसे सिचुएशन में जब हमें पैरेलल एग्जीक्यूशन करना है टेस्ट केसेस का तो हम हेडलेस ब्राउजर यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये मेमोरी कम यूज करते हैं, रिसोर्सेज कम ऑक्यूपाई करते हैं। और चौथा इसका एडवांटेज है कि ये काफी ज्यादा फास्ट होते हैं compare to real browser. When compared to real browsers, headless browsers are faster, so these are chosen for faster execution. तो जब भी हमें टेस्ट केसेस को फास्ट, बहुत फास्ट एग्जीक्यूट करना है तो उस केस में भी हम रियल ब्राउजर की जगह हम हेडलेस ब्राउजर यूज कर सकते हैं। तो ये तो थे कुछ एडवांटेज। अब इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। अब ये है कुछ डिसएडवांटेजेस हेडलेस ब्राउजर के। सबसे पहला डिसएडवांटेज, अब जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया कि हेडलेस ब्राउजर काफी ज्यादा फास्ट होता है कंपेयर टू रियल ब्राउजर। इसके फास्टर पेज लोडिंग एबिलिटी की वजह से कई बार इश्यूज को डीबग करना मुश्किल हो जाता है। ऐसे किसी केस में जब हमारे को बहुत ज्यादा जब हमें बहुत ज्यादा ब्राउजर डिबगिंग की रिक्वायरमेंट है तो उस केस में हेडलेस ब्राउजर यूज करना चैलेंजिंग हो सकता है। दूसरा डिसएडवांटेज, जब भी हम किसी एप्लीकेशन को टेस्ट करते हैं तो हमें उसको यूजर के सामने भी टेस्ट करना होता है, इन फ्रंट ऑफ यूजर भी हमें उसको टेस्ट करना होता है, जिसमें क्या होता है यूजर इंटरेक्ट करता है टीम के साथ, जीयूआई को रेफर करके डिस्कस करता है कि कहाँ कहाँ चेंजेस करने हैं, कहाँ कहाँ करेक्शन करने हैं, कहाँ टेस्ट केस फेल हो रहा है। तो इस सिचुएशन में हमें ऐसा ब्राउजर चाहिए जिसमें हमारे पास ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है। ऐसे टेस्टिंग के लिए हमें ऐसा ब्राउजर चाहिए जिसमें हमारे पास ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है। अब चूंकि हेडलेस ब्राउजर में ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं होता तो इस इस तरह की टेस्टिंग के लिए हम हेडलेस ब्राउजर यूज नहीं कर सकते और इसमें हमें रियल ब्राउजर यूज करना होता है। ऐसी टेस्टिंग हम रियल ब्राउजर के साथ ही कर सकते हैं क्योंकि रियल ब्राउजर में ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है, स्क्रीन होता है।
तीसरा disadvantage, Headless browser don't represent graphical user interface. It is troublesome to report error with the help of screenshot. Headless browser में स्क्रीनशॉट लेना काफ़ी मुश्किल काम है, जो हम रियल ब्राउजर में इजीली ले सकते हैं। रियल ब्राउजर में चूंकि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है तो कभी भी एरर आया या कभी भी हमें स्क्रीनशॉट लेना है तो हम इजीली उसमें हम स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये थे कुछ रियल ये थे कुछ हेडलेस ब्राउजर के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। तो आज के सेशन में हम ChromeBrowser, FirefoxBrowser और HTML unit browser, इन तीनों ब्राउजर को यूज करके हम HeadlessBrowserTesting परफॉर्म करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे। तो प्रैक्टिकल के लिए हम Eclipse IDE open करते हैं। प्रैक्टिकल के लिए हमने Eclipse IDE open कर लिया। इसमें मैंने maven project क्रिएट किया हुआ है टेस्ट वन के नाम से। Selenium WebDriver, WebDriverManager दोनों ही कॉन्फ़िगर किया हुआ है pom.xml में। Selenium WebDriver की डिपेंडेंसी और वेब मैनेजर की डिपेंडेंसी दोनों की डिपेंडेंसी ऐड की हुई है। Eclipse IDE में हम Selenium WebDriver, WebDriverManager हम कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, इस पे मैंने डिटेल video बनाया Selenium Java सीरीज में, उसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। अब हेडलेस ब्राउजर के practical demonstration के लिए हम एक टेस्ट सिनेरियो लेते हैं। उसके लिए हम सबसे पहले ओपन करते हैं ब्राउजर। तो गूगल ChromeBrowser हमने ओपन कर लिया। इसमें हम ओपन करते हैं गूगल का URL। ये गूगल का वेब पेज ओपन हो गया। अब इसके बाद हमें इस सर्च बॉक्स में हमें कुछ टेक्स्ट सर्च करना है, कोई कीवर्ड सर्च करना है, तो हमने इंडिया गेट सर्च कर लिया। फिर हम एंटर की हिट करेंगे। तो इन ऑपरेशंस के लिए हम ऑटोमेशन स्क्रिप्ट राइट करेंगे। सबसे पहले हम लॉन्च करेंगे ब्राउजर, फिर हम ओपन करेंगे गूगल डॉट कॉम का URL और हम सर्च बॉक्स में कोई कीवर्ड सर्च करेंगे और हम एंटर की हिट करेंगे सर्च सर्च रिजल्ट के डिस्प्ले करने सर्च रिजल्ट को डिस्प्ले करने के लिए। तो इन ऑपरेशन के लिए हम ऑटोमेशन स्क्रिप्ट राइट करेंगे और इसको हम एग्जीक्यूट करेंगे हेडलेस ब्राउजर पे। क्रोम, फायरफॉक्स और HTMLUnitDriver तीनों ही ब्राउजर पे हम HeadlessTesting करेंगे। तो आइए इसको हम प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखते हैं। तो उसके लिए वापस हम Eclipse IDE में चलते हैं। अब Java कोड राइट करने के लिए हमें क्लास क्रिएट करना है, तो क्लास क्रिएट कर लेते हैं हम। तो इस प्रोजेक्ट में maven project हमारा टेस्ट वन के नाम से, इस प्रोजेक्ट में हमारे पास एक फोल्डर है S R C test Java folder. इस फोल्डर के अंदर हम एक पैकेज क्रिएट कर लेते हैं आज के practical demonstration के लिए। तो राइट क्लिक किया हमने फोल्डर पे, न्यू पैकेज, पैकेज का नाम दे देते हैं हेडलेस ब्राउजर डेमो और फिनिश पे क्लिक कर दिया। अब Java कोड राइट करने के लिए हम एक क्लास क्रिएट कर लेते हैं। तो पैकेज पे राइट क्लिक किया हमने, न्यू क्लास। तो सबसे पहले हम ChromeBrowser ChromeBrowser पे हम HeadlessBrowserTesting एग्जीक्यूट करेंगे। तो क्लास का नाम दे देते हैं क्रोम हेडलेस ब्राउजर testing, और इसमें एक मेन मेथड ऐड कर लेते हैं और हमने फिनिश पे क्लिक कर दिया। तो हमने एक क्लास क्रिएट कर लिया क्रोम Headless BrowserTesting के नाम से और हमने एक मेन मेथड ऐड कर लिया। अब इसमें हम सबसे पहले लॉन्च करेंगे ब्राउज़र। तो हम ChromeBrowser लॉन्च कर रहे हैं क्योंकि हम ChromeBrowser की Headless Browser Testing कर रहे हैं। ChromeBrowser पे हम Headless Browser Testing कर रहे हैं। तो ब्राउज़र लॉन्च करने के लिए हम WebDriverManager क्लास यूज़ करते हैं। तो हमारा स्टेटमेंट होगा WebDriverManager dot Chrome driver, क्योंकि हम ChromeBrowser लॉन्च कर रहे हैं, डॉट सेटअप। और इसके बाद हम वेब ड्राइवर को इंस्टेंशिएट कर लेते हैं। Web driver driver equals new Chrome driver, क्योंकि हम ChromeBrowser यूज़ कर रहे हैं टेस्टिंग के लिए। और साथ साथ इनके पैकेजेस भी हम इंपोर्ट कर लेते हैं। इसका पैकेज भी हमने इंपोर्ट कर लिया। अब हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले लॉन्च करना है URL। सबसे पहले हमें ओपन करना है URL। ब्राउज़र लॉन्च करने के बाद ये दो स्टेटमेंट तो हमने ब्राउज़र को लॉन्च करने के लिए राइट किया है। यहाँ पे कमेंट भी लिख देती हूँ, लॉन्च ब्राउज़र। अब हम ओपन करते हैं URL। अब URL ओपन करने के लिए हमारा स्टेटमेंट होगा driver dot get, driver dot get और यहाँ दे देंगे हम complete URL, H T T P triple W dot Google dot com. URL हमने ओपन कर लिया। अब URL ओपन करने के बाद हमें क्या करना है, हमें सर्च बॉक्स को फाइंड करना है। हमें सर्च बॉक्स को फाइंड करना है, इस वेब एलिमेंट को फाइंड करना है क्योंकि हमें इसमें टेक्स्ट एंटर करना है। तो इसको इंस्पेक्ट कर लेते हैं और ये रहा इसका HTML कोड। इसमें हमारे पास नेम गिवन है, तो हम by dot name locating strategy use करके इस वेब एलिमेंट को, सर्च बॉक्स वेब एलिमेंट को लोकेट कर सकते हैं और नेम की वैल्यू गिवन है क्यू। तो हम इसको बाय डॉट इसको हम by dot name locating strategy use करके लोकेट कर लेते हैं। तो वापस चलते हैं अपने स्क्रिप्ट में। और हाँ, एक चीज़ और, यहाँ पर URL ओपन करने के बाद हम इसका टाइटल भी प्रिंट कर लेते हैं। प्रिंट टाइटल ऑफ गूगल या टाइटल ऑफ वेब पेज। तो उसके लिए हमारा स्टेटमेंट होगा driver dot get title. Get title method use करके हम वेब पेज का टाइटल फेच कर सकते हैं। ये स्ट्रिंग रिटर्न करेगा, इसको हम प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर ले लेते हैं, system dot out dot print L N, और यहाँ हमने टाइटल भी प्रिंट कर लिया। अब टाइटल प्रिंट करने के बाद हम सर्च बॉक्स वेब एलिमेंट को हम फाइंड कर लेते हैं।
तो उसके लिए हमारा स्टेटमेंट होगा driver dot find element, locating strategy use करेंगे हम by dot by dot name, और यहाँ नेम की वैल्यू है क्यू। अब इस स्टेटमेंट से क्या होगा, हमें वेब एलिमेंट रिटर्न होगा, तो इसको हम वेब एलिमेंट वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं। एक वेब एलिमेंट क्लास का हम एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं और इसका पैकेज भी हम इंपोर्ट कर लेते हैं। Control A control I indentation के लिए। अब वेब एलिमेंट तो हमने फाइंड कर लिया, सर्च बॉक्स वेब एलिमेंट हमने फाइंड कर लिया। अब हमें इसमें क्या करना है, हमें कीवर्ड एंटर करना है जो भी हमें सर्च करना है। तो उसके लिए हमारा यहाँ पे कमेंट लिख लेते हैं, एंटर सर्च कीवर्ड। तो जो भी कीवर्ड हमें सर्च करना है हम इंडिया गेट सर्च कर लेते हैं। तो उसके लिए हमारा स्टेटमेंट होगा वेब एलिमेंट का नाम, वेब एलिमेंट का नाम है search box dot keyword. Text enter करने के लिए हम कौन सा मेथड यूज करते हैं, हम सेंड कीज मेथड यूज करते हैं। और यहाँ पे हमारा जो भी कीवर्ड हमें सर्च करना वो कीवर्ड हम यहाँ पे राइट कर देते हैं। तो इंडिया गेट हमारा है कीवर्ड, ये हमें सर्च करना है गूगल के वेब पेज पे। और सर्च करने के बाद हमें क्या करना है, हमें एंटर की हिट करना है। तो की प्रेस करने के लिए हमारा स्टेटमेंट होगा सर्च बॉक्स वेब एलिमेंट का नाम डॉट डॉट सेंड कीज, और कौन सा की हमें सेंड करना है, हमें एंटर की सेंड करना है। तो उसके लिए कीज डॉट एंटर। तो यहाँ सर्च बॉक्स में इंडिया गेट एंटर करने के बाद हम एंटर की हिट करेंगे तो क्या होगा, हमारा सर्च रिजल्ट डिस्प्ले हो जाएगा। और उसके बाद हम यहाँ पे उसके बाद हम यहाँ पे ड्राइवर को क्विट कर देते हैं, ड्राइवर डॉट क्विट, या ब्राउजर को क्लोज कर देते हैं। और यहाँ पे हम थोड़ी देर का स्लीप डाल देते हैं, थोड़ी देर का पॉज डाल देते हैं, पॉज ऑफ फ्यू सेकेंड्स का डाल देते हैं, थ्री सेकेंड्स का डाल देते हैं। तो उसके लिए स्टेटमेंट होगा thread dot sleep, thread dot sleep, और यहाँ पे थ्री हंड्रेड मिली सेकेंड्स का हमने स्लीप डाल दिया। इसको हम ट्राई कैच ब्लॉक के अंदर ले लेते हैं। अब ये कोड हमारा हो गया कंप्लीट। अभी जो हमने कोड राइट किया है वो हमने रियल ब्राउजर के लिए राइट किया है, अभी हमने हेडलेस ब्राउजर के लिए राइट नहीं किया है कोड। अभी हम इसको कन्वर्ट करेंगे हेडलेस ब्राउजर के लिए भी, उसमें कुछ सेटिंग करनी है। पहले इसको हम रियल ब्राउजर पे, हम जीयूआई वाले ब्राउजर पे हम इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं इस कोड को। तो हमने ब्राउजर ओपन कर लिया, ब्राउजर ओपन करने के बाद URL ओपन कर लिया, फिर हमने टाइटल प्रिंट कर लिया, फिर हमने सर्च बॉक्स वेब एलिमेंट को फाइंड किया, कीवर्ड एंटर किया, फिर हमने एंटर की हिट किया सर्च रिजल्ट को डिस्प्ले करने के लिए।
उसके बाद हम यहाँ पे ऐसा करते हैं, हम फिर से टाइटल प्रिंट कर लेते हैं, फिर से हम टाइटल प्रिंट कर लेते हैं। ये प्रिंट स्टेटमेंट हम फिर से कॉपी कर लेते हैं। ये बिफोर सर्च का टाइटल है, बिफोर सर्च, सॉरी, ये सर्च की एंटर करने के पहले जो टाइटल था और सर्च की एंटर करने के बाद का टाइटल, दोनों टाइटल हम प्रिंट कर लेते हैं। बिफोर सर्च कोलन और एक आफ्टर सर्च भी कर लेते हैं, कंट्रोल सी, और सर्च करने के बाद का टाइटल भी प्रिंट कर लेते हैं, क्योंकि सर्च करने के पहले का टाइटल और सर्च करने के बाद का टाइटल, दोनों टाइटल डिफरेंट हो जाएगा। आफ्टर सर्च आप यहाँ पे नोटिस कीजिएगा, सर्च करने के पहले यहाँ पे गूगल है सिर्फ टाइटल में, और जैसे मैं यहाँ पे सर्च करती हूँ इंडिया गेट, तो आप देखिए यहाँ पे टाइटल इसका चेंज हो गया। तो हम दोनों टाइटल को चेक करेंगे, दोनों टाइटल को हम प्रिंट कर रहे हैं, before search and after search. तो अब इस कोड को हम एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो right click, run as Java application, code का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो गया, ब्राउजर लॉन्च हो गया, गूगल का वेब पेज भी ओपन हो गया, इंडिया गेट सर्च की एंटर हुआ और सर्च रिजल्ट भी डिस्प्ले हो गया। तो ये तो है रियल ब्राउजर, ये हेडलेस नहीं, क्योंकि हमें इसमें ग्राफिकल यूजर इंटरफेस दिख रहा है, हमें स्क्रीन दिख रही है। अब हमें इसको हेडलेस टेस्टिंग करनी है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो उसके लिए यहाँ पे हम छो, छोटी सी एक सेटिंग करेंगे। तो ये सारा स्टेटमेंट सेम ही रहने वाला है, बस यहाँ पे एक सेटिंग करनी है। तो यहाँ पे हमें एक क्रोम ऑप्शन का हमें एक वेरिएबल क्रिएट करना है, क्रोम ऑप्शंस का हम एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे, क्रोम ऑप्शंस क्लास का हम एक यहाँ पे वेरिएबल क्रिएट करेंगे। तो वेरिएबल का नाम देते हैं options equals new Chrome options. इसको हमने इंस्टेंशिएट कर लिया, क्रोम ऑप्शन क्लास का हम क्रोम ऑप्शन क्लास को हमने इंस्टेंशिएट कर लिया। अब इस ऑप्शंस को यूज करके हम छोटी सी एक सेटिंग करेंगे, बहुत ही सिंपल है, बस एक लाइन लिखना है हमें, options dot set headless, set headless, और यहाँ पे ट्रू या फॉल्स करना है। तो हमें हेडलेस चाहिए तो हम यहाँ पे ट्रू कर देते हैं, लास्ट में सेमी कॉलन से statement end. Headless browser testing के लिए हमें ये दो स्टेटमेंट और ऐड करना है। क्रोम ऑप्शंस क्लास को हमें इंस्टेंशिएट करना है और यहाँ पे हमें हेडलेस सेट करना है, सेट हेडलेस को हमने ट्रू सेट करना है। बस ये दो लाइन का स्टेटमेंट हमें और लिखना है, और इस ऑप्शन को हम यहाँ पे जब हम इंस्टेंशिएट कर रहे हैं वेब ड्राइवर को तो हमें यहाँ पे पास करना है। बस ये इतना ही चेंज हमें करना है। अभी हमारा हो गया कोड कंप्लीट। अब जब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो हमारा हमें स्क्रीन नहीं दिखेगी। अभी जब हमने पहले एग्जीक्यूट किया था तो हमें स्क्रीन दिखी थी, हमारा ब्राउजर ओपन हुआ था, गूगल का वेब पेज ओपन हुआ था, हमें सब कुछ दिख रहा था, हम देख सकते थे क्या क्या स्टेप्स हो रहे हैं। लेकिन जब हम हेडलेस टेस्टिंग करेंगे तो हमें कुछ भी दिखेगा नहीं, हमें सिर्फ आउटपुट दिखेगा। तो आउटपुट में आएगा बिफोर सर्च, जो भी गूगल का टाइटल था, वेब पेज का जो भी टाइटल था वो डिस्प्ले होगा, और उसके बाद आफ्टर सर्च जो टाइटल था वो डिस्प्ले होगा। सिर्फ दो चीजें हमें डिस्प्ले होगी, हमें कुछ भी स्क्रीन नजर नहीं आएगी, हम कुछ भी यूजर कुछ भी देख नहीं पाएगा टेस्टिंग के टाइम पे। तो बिफोर सर्च था वेब पेज का टाइटल गूगल, और आफ्टर सर्च था वेब पेज का title India Gate Google search. तो हम इसको फिर से एग्जीक्यूट करके देखते हैं हेडलेस टेस्टिंग में क्या आउटपुट आता है। ब्राउजर लॉन्च हुआ, URL ओपन हुआ, हमें कुछ भी नजर नहीं आ रहा, हम कुछ भी नहीं देख पा रहे, कुछ भी विजिबल नहीं है, सिर्फ हमें आउटपुट ही दिखेगा बस, that's it. Before search title आ गया वेब पेज का और आफ्टर सर्च भी टाइटल आ गया, पर यूजर को कुछ भी नहीं दिखा, क्योंकि Headless BrowserTesting में क्या होता है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस नहीं होता। तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि ChromeBrowser के लिए हम Headless BrowserTesting हम कैसे करेंगे। अब नेक्स्ट हम FirefoxBrowser के लिए करते हैं Headless BrowserTesting. तो उसके लिए हम ऐसा करते हैं, हम एक न्यू क्लास क्रिएट कर लेते हैं। तो अभी हमने जो पैकेज क्रिएट किया था उसी पैकेज में हम न्यू क्लास क्रिएट करते हैं। यह है हमारा पैकेज, पैकेज पे राइट क्लिक किया हमने, न्यू क्लास, यहाँ क्लास का नाम दे देते हैं फायरफॉक्स Headless BrowserTesting दे दिया हमने नाम, और इसमें भी हम एक मेन मेथड ऐड कर लेते हैं। और अभी जो हमने ये कोड पूरा लिखा है इस कोड को हम एज इट इज वहाँ कॉपी कर लेते हैं, क्योंकि कोड हमारा ऑलमोस्ट सेम ही रहने वाला है। कोड हमने कॉपी कर लिया, इसको हम एज इट इज यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं मेन मेथड में। अब इसमें क्या चेंज करना है हमें FirefoxBrowser के लिए, कंट्रोल ए कंट्रोल आई इंडेंटेशन के लिए किया। यहाँ पे WebDriverManager क्लास को हमने यूज किया है ब्राउजर को लॉन्च करने के लिए। तो यहाँ पे क्रोम ड्राइवर की जगह हमें फायरफॉक्स करना है, क्योंकि हमें FirefoxBrowser पे टेस्टिंग करनी है। अब पहले हम कमेंट में चेंज कर देते हैं FirefoxBrowser, और यहाँ पे हमें ChromeBrowser की जगह हमें यहाँ पे FirefoxBrowser यूज करना है। तो फायरफॉक्स, तो यहाँ पे हमने FirefoxBrowser को हमने कॉल कर लिया, और उसके लिए यहाँ पर हमें, यहाँ भी हमें क्रोम ऑप्शंस की जगह हमें फायरफॉक्स ऑप्शन यूज करना है। तो यहाँ पे हमने फायरफॉक्स ऑप्शन को हमने इंस्टेंशिएट कर लिया। अब इसको हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। ये स्टेटमेंट सेम रहेगा, यहाँ भी ऑप्शन डॉट हेडलेस मेथड को हम कॉल करेंगे और यहाँ पे हम ट्रू पैरामीटर पास करेंगे क्योंकि हमें हेडलेस टेस्टिंग करनी है। और यहाँ पे क्रोम ड्राइवर की जगह हमें यहाँ पे फायरफॉक्स ड्राइवर को इंस्टेंशिएट करना है। तो यहाँ पे हम फायरफॉक्स ड्राइवर को इंस्टेंशिएट कर लेते हैं। अब हमारा ये कोड कंप्लीट हो गया FirefoxBrowser पे हेडलेस टेस्टिंग करने के लिए।
अब जब हम इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे तो FirefoxBrowser पे हेडलेस टेस्टिंग होगी। तो सबसे पहले FirefoxBrowser ओपन होगा, लॉन्च होगा, उसके बाद URL ओपन होगा, फिर वेब पेज का टाइटल प्रिंट होगा बिफोर सर्च, और सर्च बॉक्स में सर्च बॉक्स में इंडिया गेट कीवर्ड एंटर होगा, फिर हम एंटर की हिट करेंगे और फिर हमें सर्च रिजल्ट डिस्प्ले हो जाएगा, और फिर सर्च रिजल्ट के बाद जो वेब पेज का टाइटल है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। करेक्ट। अब हम इसे एग्जीक्यूट करते हैं। ऐसा करते हैं, हम ये थ्रेड डॉट स्लीप को हम ऊपर ले लेते हैं। अब इसे एग्जीक्यूट करते हैं, right click, run as Java application. Code का एग्जीक्यूशन चल रहा है। बिफोर सर्च जो टाइटल था वेब पेज का वो भी आ गया और आफ्टर सर्च भी वेब पेज का टाइटल आ गया। Before search and after search दोनों में वेब पेज का टाइटल हमें डिस्प्ले हो गया। बिफोर सर्च गूगल था और after search India Gate hyphen Google search था वेब पेज का टाइटल। तो अभी तो ये हेडलेस था। अब हमें इसको रियल ब्राउजर बनाना हो तो क्या करना होगा, हम क्या करेंगे, इस ऑप्शन को हम कमेंट कर देते हैं और यहाँ पे हमें इस ऑप्शन को डिलीट कर देना है। That's it. अब ये रियल ब्राउजर पे एग्जीक्यूट होगा। एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं। अभी हमें ब्राउजर यूजर इंटरफेस दिखेगा, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस अभी डिस्प्ले होगा, स्क्रीन दिखेगी हमें। रन एज Java एप्लीकेशन। अभी ब्राउजर ओपन हो गया, देखिए हमें दिख रहा है ना, ब्राउजर ओपन हुआ, गूगल का वेब पेज हुआ, कीवर्ड एंटर हुआ, एंटर की हिट हुआ और सर्च रिजल्ट भी यहाँ पे डिस्प्ले हो गया। तो ये डिफरेंस होता है रियल ब्राउजर में टेस्टिंग करने से करने का और हेडलेस ब्राउजर में टेस्टिंग करने का। अब नेक्स्ट है HTMLUnitDriver। अब उसको समझते हैं कि HTMLUnitDriver, पहले तो ये समझते हैं कि HTMLUnitDriver क्या होता है।
Now what is HTMLUnitDriver? HTMLUnitDriver क्या है? HTMLUnitDriver Selenium WebDriver का इनबिल्ट हेडलेस ब्राउजर है। HTMLUnitDriver Selenium WebDriver का इनबिल्ट हेडलेस ब्राउजर है। ये Java में लिखा गया है। HTMLUnitDriver is a headless driver providing non-GUI implementation of Selenium WebDriver. Selenium WebDriver में एक इनबिल्ट हेडलेस ब्राउजर डेवलप किया है Java में, जिसको हम HTMLUnitDriver कहते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया कि HTMLUnitDriver क्या है। ये हेडलेस ही है, इसका कोई रियल ब्राउजर नहीं है, ये हेडलेस ब्राउजर ही है। अब इसको हम यूज कैसे करेंगे अपने प्रोजेक्ट में, तो इसको यूज करने के लिए हमें ये जार फाइल डाउनलोड करना है। कहाँ से डाउनलोड करना है? इस लिंक से डाउनलोड करना है। तो आइए इसको हम देखते हैं कि इसको हम कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे अपने प्रोजेक्ट में। तो उसके लिए सबसे पहले हम डाउनलोड करते हैं ये जार फाइल इस URL से। तो इस URL को हम ओपन करते हैं ब्राउजर में।
तो URL ओपन कर लेते हैं। लिंक मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया, एंटर की हिट किया, वेब पेज ओपन हो गया। अब इस पेज पे हमें फर्स्ट लिंक पे क्लिक करना है, HTML unit driver 3.60.0 jar with dependencies dot jar। हमें इस जार फाइल को हमें डाउनलोड करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है और प्रोजेक्ट फोल्डर में सेव किया हुआ है, तो मैं यहीं से इस जार फाइल को अपने प्रोजेक्ट में ऐड कर लूंगी। तो हम चलते हैं अपने आईडी में, Eclipse IDE में, और यहाँ से हम जार फाइल को ऐड करते हैं। तो प्रोजेक्ट पे हमने राइट क्लिक किया, प्रॉपर्टीज पे गए और यहाँ पे Java बिल्ड पाथ इसे सेलेक्ट करना है, Java बिल्ड पाथ इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे ऑप्शन है ऐड एक्सटर्नल जार्स, इस पे क्लिक किया हमने और जहाँ भी हमने जार फाइल को सेव किया है उस लोकेशन से जार फाइल को हमें ऐड करना है। तो जार फाइल हमने सेलेक्ट कर लिया और हमने क्लिक किया ओपन पे और यहाँ पे अप्लाई एंड क्लोज, तो हमारा जार फाइल प्रोजेक्ट में ऐड हो गया। अब हमें ऑटोमेशन स्क्रिप्ट राइट करना है HTML unit driver पे हेडलेस टेस्टिंग के लिए। तो उसके लिए भी हम एक न्यू क्लास क्रिएट कर लेते हैं। तो जो अभी हमने पैकेज क्रिएट किया था हेडलेस ब्राउजर डेमो, इस पैकेज पे हमने राइट क्लिक किया, देन न्यू क्लास, यहाँ क्लास का नाम दे देते हैं HTML unit driver example और एक मेन मेथड ऐड कर लिया एंड फिनिश। और जो हमने ये अभी कोड राइट किया था ChromeBrowser और FirefoxBrowser के लिए, इसी कोड को हम कॉपी कर लेते हैं। ये कोड हमने सारा कॉपी कर लिया मेन मेथड का और इसको हम एज इट इज यहाँ पेस्ट कर देते हैं। और इसमें से जो हमारा फायरफॉक्स ड्राइवर स्पेसिफिक कोड है हम उसको डिलीट कर देते हैं, हमें ये कोड नहीं चाहिए। और यहाँ पे हम लॉन्च करेंगे H T M L, sorry, H T M L unit driver browser. अब इसको कैसे हमें यूज़ करना है, कैसे लॉन्च करना है, तो उसके लिए हमें HTML unit driver class को इंस्टेंशिएट करना है। तो हमारा स्टेटमेंट होगा H T M L, H T M L unit browser, H T M L unit driver। हमने इस पर क्लिक किया, अब हम इसको इंस्टेंशिएट करेंगे। Driver equals new HTML unit driver and that's it. हमारा HTML unit driver browser पे हेडलेस टेस्टिंग के लिए हमारा कोड रेडी हो गया। अब हम इसे एग्जीक्यूट करते हैं। Right click, run as Java application और यहाँ पे हमने सेमीकॉलन मिस कर दिया। फिर से एग्जीक्यूट करते हैं। Right click, run as Java application. ये देखिए हमारा स्क्रिप्ट रन हो रहा है बिफोर सर्च।
टाइटल डिस्प्ले हो गया वेब पेज का और आफ्टर सर्च भी वेब पेज का टाइटल डिस्प्ले हो गया। अब चूंकि ये हेडलेस है तो हमें कोई स्क्रीन नज़र नहीं आ रही है, कोई जीयूआई हमें नहीं दिख रहा है। इसका HTMLUnitDriver का सिर्फ हेडलेस वर्जन ही है, इसका कोई जीयूआई वाला वर्जन नहीं है। तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि ChromeBrowser पे, FirefoxBrowser पे और HTMLUnitDriver पे हम हेडलेस टेस्टिंग कैसे करते हैं। तो आज की video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में नए टॉपिक के साथ। अगर आप लोगों को video पसंद आया हो तो video को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा share करें, चैनल को subscribe करें और bell icon दबाना ना भूलें। Thanks for watching.